हेलो गाइस तो गाइस इस वक्त मैं हूं खुरोता में घुक्ता एरिया में जो की तरमशाला से 14 किलम्मेटर की दोरी पर है तो इस वक्त में काफ़ एंट्राइबर हूं काफी ज야दा हावा मेरे को तच कर रही है जिससे मेरे को ठढ भी लग रही है थोड़ी थोड़ी और यहां पर काफी ठढ दी हावा है तो भी थो ठढ लग रही है तो इस वक्त में ख़डोत्ता में हूँ जो की धरमशाला के 14 किलोमेटर की दूरी पर है और आठ किलोमेटर की दूरी पर है खन्यार तरमशाला से और खन्यार से ही हमें टर्म करना है खडोत्ता की ओर जहां से आपको अपनी ट्रैकिंग एरिया की शुरुआत करनी है मतलब जहां से आपको अपनी ट्रैकिंग शुरू करनी है यह एट नहीं जाने कि खड़ता कहाई पर हैंकर ये लोग यह नहीं जानते कि कहाँ ना कर सकते हैं नहीं प्दोटा से वर उल्हाइड गाहँ पर हूं। तो आप फुल अंजोई कीज़ियर फिलाल मैं आपको बता देता हूं मैं कहां पर हूं तो मैं काफी उंचाई पर हूं यह दीखिए मैं काफी उंचाई पर हूं यहाँ पर आपको काफी ज्यादा अनन्द आएगा खड़ोता हिल स्टेशन काफी बड़ी है मैं आपको नीचे लोकेशन दे दूँगा जहाँ पर आप गूगल सर्च कीजिए और गूगल मैप से आप खड़ोता एरिया को ढूण लीजिए यादि आपको मुश्कील आ रही है अंय था आपको मैं बता रहा हूं धर्मशालत से आपको खण्यार की तरफ आना है खन्यार का भी मैं location दे दूँगा आपको वहाँ पर आना है और खन्यार से आपको turn करना है खडोत्ता की ओर आप लोगों से भी पूछ सकते हो जो यहाँ के local है उनसे पूछ सकते हो कि खडोत्ता को कहां कहां से जाना है यदि आपको फिर भी पता नहीं लग रहा है तो मैं आपको location दे दूँगा वहाँ पर आप टच कीजिए और आपको मिल जाएगी बैस location तो आप जू रही है यहाँ पर खडोत्ता हिल स्टेशन तो मैं आपको पता देता हूँ यहाँ का view ठीक है लाहीज यह बहुत पर नहींदा है तो जू गये हाँ हमारा खडोत्ते हिल स्टेशन यहाँ से आपको आपने ट्रैकज़ करना है यहाँ आपका ट्रैकिंग एरिया यहाँ पर आपको आपको बादार करने है ठीक है इसका जो रोड है वो आपको वो आपको वहाँ पर दिखाई देगा मतलब आपको रोड दिखाई दे रहा होगा अवी शेप में यहां से आपको अपने ट्रैकिंग शुरू करनी है ठीक है यहां पर नीचे गाणियों के पार्किंग लगती है यहां पर नीचे गाणियों के प गारा मिल जाएंगे तो आप जिरूर आईए यहाँ पर खड़ोता एरिया में जो की खन्यार से लगवग 6-7 km की उन्चाई पर है मन जाएंगे पर खर खड़ यहाँ रहाँ परी है